Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iPhone XR पे iOS 17 के कैमरा ट्रिक्स एंड टिप्स के बारे में, जिनके बारे में आप सभी को ज़रूर पता होना चाहिए। ये कैमरा ट्रिक्स बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं, जिनके पास iPhone XR है वो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाली है आज की। सो मेक श्योर रखें कि इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें ताकि आप सभी iOS 17 के नए अपडेट में iPhone XR के लेटेस्ट कैमरा ट्रिक्स के बारे में जान सकें। सो बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले गाइज आपको अपनी सेटिंग्स की ऐप को ओपन करना है। यहाँ पर आपको कैमरा की एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। तो गाइज सबसे पहले आपको बता दूं कि कुछ एक सेटिंग्स आपको ऐड करी गई हैं कैमरा की सेटिंग्स में, जिनके बारे में आपको सबसे पहले ज़रूर पता होना चाहिए। यहाँ पर आपको लेवल की एक सेटिंग ऐड करी गई है। लेवल का ऑप्शन कैसे काम करता है आपके डिवाइस में, जैसे कि आपने कैमरा को ओपन किया और यहाँ पर आपने फ़ोटोज़ और पोर्ट्रेट मोड के ऊपर टैप किया और यहाँ पर हर एक मोड में आपको ये वाइट या येलो कलर की लाइन देखने को मिल जाएगी, जिसका मतलब है कि आप पूरे लेवल के साथ अपनी फ़ोटोज़ वीडियोस को शूट कर पाओगे। पहले आपको ये पता नहीं चलता था कि आपको जो वीडियो है, आपकी फ़ोटो है, वो पूरी लेवल है या स्ट्रेट है। उसके लिए एप्पल ने एक नया फीचर ऐड ऑन कर दिया है लेवल का, जिसके साथ ये आप पता लगा सकते हो कि आपकी जो फ़ोटो वीडियो है वो पूरे लेवल में है या नहीं। तो आप देख सकते हो, जैसे मैं अपने डिवाइस को थोड़ा सा टिल्ट करता हूँ कैमरा को, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो वाइट लाइन है वो आपको टिल्ट देखने को मिलेगी, सीधी नहीं है। अगर ये येलो हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो डिवाइस है पूरा स्ट्रेट है, पूरे लेवल में है। अब आप अपनी फ़ोटोज़ वीडियोस को बिना किसी इशू के शूट कर सकते हो। बिल्कुल स्ट्रेट फ़ोटोज़ आपको देखने को मिलने वाली हैं आपके कैमरा में से। तो दूसरे नंबर के ऊपर बात आती है एक ऐसी सेटिंग के बारे में जो कि वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम काफ़ी ज़्यादा मदद करती है, लॉक वाइट बैलेंस की। तो ये जो सेटिंग है iOS 17 के अपडेट में बिल्कुल नई सेटिंग ऐड करी गई है आपके लिए। तो ये जो सेटिंग है कैसे काम करती है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा lock white balance while video recording. अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हो तो आपका जो वीडियो में वाइट बैलेंस होता है वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है और आपकी वीडियो काफ़ी बढ़िया तरीके से शूट होती है आपके डिवाइस के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर चलते हैं कैमरा की एप्लीकेशन में। मान लो कि आपने किसी एक ऐसी फ़ोटो को शूट करना है जिसमें काफ़ी ज़्यादा टेक्स्ट है, आप उसको लाइवली डिटेक्ट कर सकते हो कि कैमरा में से। बस यहाँ पर आपको सेटिंग्स में से आपको शो डिटेक्टेड टेक्स्ट को ऑन कर देना है। उसके बाद आपको किसी एक फ़ोटो को यहाँ पर शूट करना है जिसमें आपको टेक्स्ट देखने को मिल रहा है। जैसे कि यहाँ पर मैंने इस फ़ोटो को शूट किया और यहाँ पर आपको टेक्स्ट कॉपी करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यह है कॉपी का ऑप्शन, तो आपको टेक्स्ट के ऊपर टैप कर देना है। यहाँ पर जो भी नंबर्स होंगे या कोई भी ईमेल वगैरह लिखी हुई होगी तो यहाँ से आप डायरेक्टली उसको सेव कर सकते हो। जैसे कि ये एक नंबर यहाँ पर सेव हो रखा है।
तो यहाँ पर जब मैं टैप करता हूँ तो डायरेक्टली मैं यहाँ से ही इस पर्सन को कॉल लगा सकता हूँ और यहाँ से मैं इसको मैसेज भी सेंड कर सकता हूँ, ऐड टू कॉन्टैक्ट्स के ऊपर भी टैप कर सकता हूँ। अगर आपको इसके ऊपर कोई ईमेल देखने को मिल रही है तो आप डायरेक्टली यहाँ से ही उस पर्सन को ईमेल के द्वारा मैसेज भी सेंड कर सकते हो। तो ये जो आईफोन का कैमरा है काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है। जब आपको कोई लाइवली टेक्स्ट को डिटेक्ट करना होता है या किसी डायरेक्टली फ़ोन कॉल को अप्लाई करना होता है, बस आपको फ़ोटो को शूट करना है, आपको नंबर डायल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और डायरेक्टली आप गुड टू गो हो इस फीचर को यूज़ करने के लिए। उसके बाद अगर आपके आईफोन में आपको फ़ोटोज़ या वीडियोज़ शूट करने के लिए काफ़ी बढ़िया फ़िल्टर्स चाहिए तो आपको एक फ़िल्टर मैं सुजेस्ट करता हूँ कि वो है विविड का फ़िल्टर। विविड का फ़िल्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और काफ़ी रिचनेस आपकी फ़ोटोज़ वीडियोस में प्रोवाइड करता है। जैसे कि नॉर्मल में अगर मैं शिफ्ट करता हूँ, अगर आप विविड के ऊपर शिफ्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा कलर्स को लेकर। कलर्स आपके काफ़ी ज़्यादा रिचनेस आपको प्रोवाइड करते हैं विविड के फ़िल्टर में, इसीलिए आपको फ़ोटोज़ वीडियोस में पोर्ट्रेट मोड में हमेशा विविड के फ़िल्टर को ही यूज़ करना चाहिए। अगर मान लो कि आपने किसी एक ऑब्जेक्ट को फोकस में लेना है, उसके फोकस को लॉक करना है फ़ोटोज़ में और वीडियोस में, तो वो आप कैसे कर सकते हो। बस आपको यहाँ पर सिंपली लॉन्ग प्रेस करके रखना है। लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो आपको टॉप के ऊपर ऑटो फोकस लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आप जितना मर्जी अपने ऑब्जेक्ट को मूव करो, यहाँ पर आपका जो ऑब्जेक्ट है वो उसके ऊपर से फोकस कभी भी नहीं हटेगा। अगर आपको फोकस को यहाँ से हटाना है अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर से, तो आपको सिंपली यहाँ पर सिंगल टैप कर देना है और जो ऑटो फोकस लॉकिंग का ऑप्शन है वो यहाँ से डिसेबल हो जाता है। इस तरह से आप अपने ऑब्जेक्ट को फोकस में ले सकते हो, फोटोज़ में और वीडियोस में, दोनों में ये ऑप्शन काम करता है। बस आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है और आपका जो ऑटो फोकस लॉक है ऑटोमेटिकली इनेबल हो जाता है। तो गाइस उसके बाद जब आपके पास कोई फ़ोटोज़ वीडियोस आपने शूट करी हैं, जैसे कि आपने किसी कैट या कोई और ऑब्जेक्ट की फ़ोटो को शूट करा है, उसके बारे में आपको डिटेल्स में फाइंड आउट करना है, तो यहाँ से आप फाइंड आउट कर सकते हो। आई बटन के ऊपर टैप करके आपको लुकअप के फीचर के ऊपर सिंगल टैप करना है और आप इस कैट की ब्रीड और और भी सारी डिटेल्स के बारे में जान सकते हो। इसका साइज़ क्या है कैट का, उस और भी सारी डिटेल्स, जैसे कि ये लॉन्ड्री से रिलेटेड आइकॉन्स यहाँ पर सेव हो रखे हैं फ़ोटोज़ में, इसके बारे में भी आप फाइंड आउट कर सकते हो। बस आपको लुकअप के ऊपर टैप करना है और आप गुड टू गो हो। इन सभी के सभी आइकॉन्स की आप डिटेल्स यहाँ से ही फाइंड आउट कर सकते हो। सो गाइस आपके फ़ोन में ये नोट्स की एप्लीकेशन होती है हर एक डिवाइस में, चाहे वो फाइव एस है चाहे वो फोर एस है, हर एक डिवाइस में आपको नोट्स की एप्लीकेशन देखने को मिलती है। तो गाइस नोट्स की एप्लीकेशन को यूज़ करके आप हाई क्वालिटी स्कैन्स यहाँ पर स्कैन कर सकते हो डॉक्यूमेंट्स को। यहाँ पर आपको सिंपली स्कैन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को लेकर आना है अपनी फ़ोटो में, तो यह ऑटोमेटिकली आपकी फ़ोटो को शूट कर लेता है और सेव कर देता है डॉक्यूमेंट में।
आपका ये जो डॉक्यूमेंट है बिल्कुल हाई रेजोल्यूशन में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से आप देख सकते हो किसी भी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपने ऐप स्टोर में से आपका नोट्स का एप्लीकेशन ही बहुत ही हाई क्वालिटी स्कैन्स यहाँ पर प्रोवाइड करेगा आपके लिए। तो ये कुछ कैमरा ट्रिक्स हैं जो कि iOS 17 के अपडेट में आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.